अभी लास्ट टू वीक से Cafe Coffee Day का शेयर प्राइस 62 परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ चुका है, तो उसके पीछे क्या रीजंस हैं? इसके लिए हमें CCD की थोड़ी सी हिस्ट्री जानना ज़रूरी है। CCD 1996 में जब इंडिया में आया था तो उन्होंने जल्दी ही मार्केट में अपनी जगह भी बना ली थी। CCD की सेटिंग और एम्बियंस परफेक्ट था, चाहे वो बिजनेस मीटिंग्स हो चाहे कपल्स को डेट पे जाना हो। CCD का मेन कस्टमर वो था जो ऐसी एस्टेब्लिशमेंट्स में ज़्यादा टाइम स्पेंड करे, और फॉर सम टाइम सब अच्छा चल भी रहा था। एक पॉइंट पे CCD के 1700 से ज़्यादा आउटलेट्स थे अक्रॉस इंडिया, बट लास्ट के सेवन एट ईयर से ये नंबर्स गिरने लगे क्योंकि स्टारबक्स ने भी इंडिया में एंट्री ले ली थी और उस वजह से CCD started losing its market share. 2015 में CCD की पेरेंट कंपनी जो कि है CDEL CoffeeDayEnterprises Limited ने डिसाइड करा कि वो IPO launch करेंगे, लेकिन इन्वेस्टर्स जैसे कि राकेश झुनझुनवाला के बैकिंग होने के बाद भी CDEL सिर्फ 1.64 टाइम्स ही सब्सक्राइब हुआ। सो इससे पता चलता है कि कंपनी के शेयर्स की मार्केट में ज़्यादा डिमांड नहीं थी। लेकिन ऐसा क्यों? CDEL diversified था, कुछ ज़्यादा ही डाइवर्सिफाइड। उनके इन्वेस्टमेंट्स उनके कोर कॉम्पिटेंसी से भी बाहर थे। उनके कैफ़ेज थे, उनकी वेंडिंग मशीन बिजनेस था, वो रियल एस्टेट में भी थे, उनका लॉजिस्टिक बिजनेस था। उन्होंने एक IT firm जिसका नाम माइंडट्री है उसमें बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट करी थी। इसके साथ साथ उनकी शेयर होल्डिंग एक broking and wealth management company में भी थी जिसका नाम वे टू हेल्थ है। और टोटल CDEL की 49 सब्सिडरीज थी। अब इसमें जो इनका कोर बिजनेस था जो कि कॉफ़ी बिजनेस था वो तो अच्छा चल रहा था, बट उनके जो डाइवर्सिफाइड बिजनेसेस थे उनकी परफॉर्मेंस कुछ ठीक नहीं चल रही थी। इसके साथ साथ कंपनी पे डेप्ट भी था और ये बात इन्वेस्टर्स को भी दिख रही, और इसीलिए CCD का शेयर प्राइस कभी उसके IPO price जो कि थ्री ट्वेंटी एट रुपीज़ था उससे ऊपर ट्रेड ही नहीं हुआ। और कंपनी में टर्निंग पॉइंट तब आता है जब जुलाई 2019 में VG Siddhartha जो कि फाउंडर हैं CCD के, वो सुसाइड कर लेते हैं। लेकिन क्यों? इसका वन वर्ड आंसर है डेप्ट। और ये पता चलता है उनके एक लेटर से जो उन्होंने अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लिखा। उन्होंने लेटर में ये लिखा कि उन्होंने कंपनी बनाने में बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करा है और थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा जॉब्स क्रिएट करी हैं, लेकिन उसके बाद भी वो प्रॉफिटेबल बिजनेस बनाने में फेल हो गए। वो कहते हैं कि लेंडर्स और प्राइवेट इक्विटी फर्म्स उन पे प्रेशर डाल रहे हैं कि वो अपना डेप्ट चुकाएं और वो प्रेशर अब वो और नहीं ले पा रहे हैं। उन्होंने ये भी मेंशन करा कि पूरी अकाउंटेबिलिटी उनकी है उनकी सभी मिस्टेक्स के लिए, एंड उनकी टीम, ऑडिटर्स और सीनियर मैनेजमेंट बिल्कुल अनअवेयर थे उनके ट्रांजैक्शंस के बारे में, और कहा कि उनकी इंटेंशन किसी को चीट या मिसलीड करने की नहीं थी, बट वो एज ए एंटरप्रेन्योर ही फेल हो गए। लेटर के साथ उन्होंने अपने सारे एसेट्स और उनकी वैल्यू भी अटैच करी। ये लेटर लिखने के बाद वो तीन दिन के लिए गायब हो जाते हैं और फिर उसके बाद उनकी डेड बॉडी एक रिवर के पास मिलती है मंगलुरु में। उसके बाद स्टार्ट हुआ एलिगेशंस लगना। इनकम टैक्स के ऑडिट के बाद पता चलता है कि VG Siddhartha ने पैंतीस सौ करोड़ डाइवर्ट करे हैं अपनी पेरेंट कंपनी CDEL से अपने एक पर्सनल फर्म में जिसका नाम है MACEL। और इसके अलावा भी VG Siddhartha और पेरेंट कंपनी पे बहुत ज़्यादा डेप्ट थे और इसी वजह से सेबी ने CCD एंटरप्राइज में ट्रेडिंग सस्पेंड कर दी पूरे एक साल के लिए।
लेकिन अभी पिछले दो हफ्तों से CCD का शेयर प्राइस रैली क्यों कर रहा है?
ये शुरू हुआ है मीडिया कवरेज की वजह से, जब सब मीडिया हाउसेज और सोशल मीडिया कवर करने लगे Malavika कृष्णा को, जो कि वाइफ है लेट VG Siddhartha की। बात ये चल रही है कि कैसे Malavika ने CCD को bankruptcy से बचा लिया। 2017 में CCD का डेप्ट था 7000 करोड़, जो कि आज 2000 करोड़ है। कंपनी अपना डेप्ट आखिर वापस कर कैसे रही है? वेल, कंपनी अपने नॉन कोर बिजनेसेस को बेच रही है और ये अभी नहीं हो रहा है, ये लास्ट के तीन सालों से हो रहा है। CCD ने अपना एक टेक पार्क जो कि बेंगलोर में था वो एक प्राइवेट इक्विटी जायंट को बेचा जिसका नाम ब्लैकस्टोन ग्रुप है, पूरे 2700 करोड़ में। उनकी शेयर होल्डिंग माइंडट्री में भी थी जो कि एक IT firm है। उन्होंने 1800 करोड़ वर्थ की अपनी शेयर होल्डिंग 2019 में बेच दी थी और इसी सेल आउट से वो अपना डेप्ट रीपेमेंट कर रहे हैं। अब रिटेल इन्वेस्टर्स एक्साइटेड हैं CCD में शेयर्स लेने के लिए इस पॉजिटिव पीआर की वजह से और Malavika की न्यूज़ की वजह से कि वो कैसे कंपनी को बचा रही हैं। कंपनी का इस सडन शेयर प्राइस हाइक में जवाब आता है कि ये प्राइस मूवमेंट मार्केट की कंडीशंस की वजह से है और ऐसा कोई इवेंट इंफॉर्मेशन कंपनी में नहीं हुआ है जिसकी वजह से इसका परफॉर्मेंस बढ़े। और बात ठीक भी है, लास्ट दो हफ्ते में ऐसा कुछ चेंज नहीं हुआ है कंपनी में जिसकी वजह से उसका शेयर प्राइस एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़े। र्यूमर है कि CCD अपना कॉफ़ी बिजनेस कोका कोला को बेच रहा है, लेकिन उसमें भी अभी कोई फर्दर सॉलिड डेवलपमेंट हुई नहीं है। सो क्या ये प्राइस जस्ट सिर्फ Malavika और उनके डेप्ट रिड्यूस करने वाली स्टोरी की वजह से है? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कंपनी ने अप्रैल 2021 में भी अपना पेमेंट्स में डिफॉल्ट किया था और CDEL पे अभी भी बहुत सारा डेप्ट है। CCD के फाइनेंशियल्स की बात करें तो उनका रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट अभी भी कंटिन्यूसली गिर रहा है। रेवेन्यू आपको 2020 में इसलिए ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि CCD ने अपना माइंडट्री में जो उनका स्टेक था वो उस टाइम पे बेचा था और आप नेक्स्ट ईयर देख सकते हैं कि प्रॉफिट कहाँ पे है।
सो, अभी आप पे है कि आपको CDL जैसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, लेकिन आपको ऐसी बिजनेस इनसाइट्स में ज़रूर अपना टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए। And for that you can subscribe. See you next time.